हलो फ्रेंड्स वेलकम टू फूट पैराडाइज फ्रेंड्स आज हम लोग देखेंगे कि 5 किलो आमके अचार में कितना मसाला पड़ता है खड़े मसाले धनिया, सौंफ, मेथी, काली मिर्च, राई, जीरा, मंगरेल, काली सरसो, पीली सरसो, हींग, कूटी मिर्च, कसमी रिमिच कुछ मसालो को ड्राइ रोस्ट करेंगे सबसे पहले धनिया को रोस्ट करेंगे इसमें मेथी और जीरा डाल देंगे इसे भी रोस्ट कर लेंगे लगबग 8-10 काली मिर्ज फ्रेंड्स रेसिपी पसंद आए तो लाइक, कमेंट, सेयर और सब्सक्राइब कर लिजेगा साथी बेल आइकन दबा लिजेगा ताकि आने वाली रेसिपी आपको फटाफट मिल मसाला हलका सा रोस्ट हो गया है अब गयस की फ्लेम को आफ कर देंगे फिर इसमें डाल देंगे काली सर्सो कड़ाही और मसाले की गर्मी से ही सर्सो रोस्ट हो जाएगा अब इन मसालों के अलावा प्रेजर्वेटिव के लिए और टेस्ट के लिए चाहिए नमक, हल्दी, सर्सो का तेल और सिर्का फ्रेंड्स इस मसाले से आप कटाहल, सूरन या भी किसी भी चीज़ का अचार बना सकते हैं अगर वो खट्टा नहीं है तो फिर थोड़ा सा अमचुर भी डालेंगे पीली सर्सो को हम कच्चा ही डालेंगे और दरदरा क्रस करके डालेंगे अब रोस्टेट मसालो को भी पीस लेंगे ये लीजे आपका अचार का मसाला तयार हो गया है कुछ कच्चा, कुछ रोस्टेट, कुछ खड़ा, कुछ पीसा चलिए एक बड़े से बरतन में मसालो को मिक्स करते हैं सबसे पहले रोस्टेड, पीसा हुआ मसाला लेंगे, हल्दी पाउडर लेंगे, नमक लेंगे, हल्दी नमक चुकी हमने आम में पहले से ही लगाया हुआ है, इसलिए टेस्ट के एकाडिंग यहां पे थोड़ा सा कम ले रहे हैं, उटी लाल मिर्च और कस्मिरी लाल मिर्च यह है हींग, सभी मसालो को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और यह आपका आम के अचार का मसाला तयार हो गया, इसमें आप प्रेजर्वेटी के लिए सरसो का तेल इस्तिमाल कर सकते हैं, या फिर गन्य का सिरका, पांच किलो आम के अचार में लगबग एक किलो तेल लगेगा पर पहले थोड़ा सा तेल लेंगे, उसे गरम करके ठंधा कर लेंगे, यह आपका हल्दी और नमक लपेटा हुआ आम है, जो की 24 गंटे पंखे की हवा में था, अब इसमें हम सबसे पहले सरसो का तेल डालेंगे, अब इसमें हम आम के अचार के लिए जो मसाला बनाया थे य यह पान से लेके 10 चमज तक डालेंगे, आपको अगर मसाला ज्यादा पसंद है तो ज्यादा डालेंगे, नहीं तो फिर 5-6 चमज डालेंगे, और इसे प्रपरली मिक्स करेंगे, इसे ढख कर 3-4 दिन तक पकने देंगे, और बीच बीच में इस तरीके से मिला देंगे, आम क अचार बना कर अब साल भर तक खाये, फिर मिलते हैं, नेक्स डेस्पी किसा, थैंक यू